सब्सक्राइब कीजिए Prachand Rajputana films चैनल को और रेगुलर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए।
जय माता जी की साहब, मैं raghuveer singh rajawat कुरडाया। हुकुम, आज आपके सामने एक ऐसे योद्धा की कहानी लेकर के आया हूँ जिसने अपने समय में 140 युद्ध किए थे और इनमें से किसी भी युद्ध में ये पराभूत नहीं हुए थे। इनकी कीर्ति उस समय पूरे हिंदुस्तान में इतनी फैल गई थी कि aurangjab इनसे परेशान हो गया था और उसने ये कसम खा ली थी परेशानी में कि जब तक ये योद्धा पकड़ा ना जाए तब तक मैं अपने सर पर कीमोंस नहीं रखूँगा, अपने सर पर ताज नहीं रखूँगा। ऐसे थे ये योद्धा और ये योद्धा और कोई नहीं थे, ये थे छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रिय पुत्र Chhatrapati Sambhaji Raje. इनको बीजापुर और गोलकुंडा के अंदर जो aurangjab का जो शासन था उसे का अंत करने का श्रेय संभाजी राजे को ही जाता है। लेकिन वक्त के हमेशा एक समान नहीं रहता। वक्त ने एक दिन ऐसी करवट बदली जि-, जिन्होंने संभाजी राजे का जीवन ही बदल कर रख दिया। एक समय ये संगमेश्वर के अंदर ठहरे हुए थे और अपनी सेना के साथ ये रायगढ़ जाने की तैयारी कर रहे थे। तभी इनको संगमेश्वर के कुछ ग्रामीणों ने आकर के अपने आर्थिक स्थिति, आर्थिक स्थिति के बारे में बताया। तब इन्होंने अपनी सारी सेना को रायगढ़ भेज दिया और स्वयं 200 सैनिकों के साथ ही वहां पर रुके। लेकिन एक फितूर जिनकी रंगदारी देने से इन्होंने इनकार कर दिया था, उसने इनके साथ गद्दारी की और एक ऐसे रास्ते से 5000 सेना लेकर मुकर्रब खान आया फितूरों के साथ में। अब आप सोच रहे होंगे कि 5000 की सेना लेकर मुकर्रब खान अचानक तभी क्यों आया जब संभाजी राजे 200 सैनिकों के साथ ही वहां मौजूद थे। हुआ कुछ ऐसा कि उस फितूर ने गद्दारी का परिचय दे दिया था और ये लोग उस रास्ते से आए थे जिसका रास्ता सिर्फ विश्वस्त मराठाओं को ही पता था। तो उस युद्ध के अंदर सिर्फ 200 सैनिकों के साथ संभाजी राजे कब तक मुकर्रब खान की 5000 सेना के सामने टिक पाते और आखिरकार वहां पर संभाजी राजे को कैद कर लिया गया और कैद करके उन्हें सम्राट aurangjab के सामने पेश किया गया। और aurangjab के सामने पेश करते ही aurangjab के बारे में ये कहा जाता है कि aurangjab ने मक्का मदीना की तरफ हाथ करके इस तरफ से अल्लाह से दुआ की कि हे अल्लाह, आपने मेरी दुआ कबूल कर ली, संभाजी राजे को गिरफ्तार कर लिया। लेकिन संभाजी राजे के साथ में उनके एक प्रिय मित्र और राजनीतिक सलाहकार उज्जैन के कवि कलश भी थे जो वहाँ कैद हो गए थे। उन्होंने aurangjab की इस हरकत पर यह कह दिया कि aurangjab हमें देखकर बहुत खुश हुआ है, हमें गले लगाना चाहता है। इससे aurangjab और ज़्यादा क्रोधित हो गया और इन्हें काल कोठरी में डालने का आदेश दे दिया। वहाँ डालने के बाद aurangjab ने अपनी घटिया हरकतें दिखाना शुरू कर दिया और उसने कहा कि हे संभाजी, तुम मुस्लिम धर्म अपना लो, हम तुम्हें आज़ाद कर देंगे। लेकिन संभाजी राजे ने कहा कि मैं एक हिंदू हूँ और कभी मुस्लिम धर्म स्वीकार नहीं करूँगा। और संभाजी राजे अपनी बातों के तीर aurangjab पर चलाते रहे। तब aurangjab ने आदेश दिया कि संभाजी राजे की ज़बान काट कर मेरे पाँव में गिरा दो। सैनिकों ने संभाजी की ज़बान काट दी और उन्हें फेंक दिया कुत्तों के सामने। और इतना ही नहीं, aurangjab ने अत्याचार की हद कर दी। उनके मुस्लिम धर्म न स्वीकार करने पर aurangjab ने उनकी आंखों में लोहे की जलती सुराखी डलवा दी और उनकी आंखें फोड़ दी गई। aurangjab का दिल तब भी नहीं पिघला, लेकिन इधर संभाजी राजे बहादुरी में कम नहीं था। इतना बुरी तरह से क्षतिग्रस्त होने के बावजूद भी संभाजी राजे अपने धर्म पर अडिग था। संभाजी राजे ने इतना कह लिया कि हे aurangjab, तुम चाहे कुछ भी कर लो, तुम सारी दुनिया को झुका लो भले ही, लेकिन आज संभाजी राजे को नहीं झुका पाओगे। aurangjab ने यह आदेश दे दिया कि संभाजी राजे के एक एक शरीर के हिस्से को काटा जाए। संभाजी राजे की अंगुलियों को, फिर उसके बाद उनके पाँव की अंगुलियों को, धीरे धीरे उनके शरीर के एक एक हिस्से को काटा गया और इस तरह से एक महीने तक संभाजी राजे को प्रताड़ना दी गई। आखिर में उनके शरीर में सिर्फ जान बच गई थी और कुछ भी नहीं बचा। तब aurangjab आया और उन्होंने जब संभाजी राजे की उस जिद को देखा, उस अपने धर्म की प्रति दृढ़ता को देखा, तब aurangjab के मुंह से निकल पड़ा कि हे संभाजी राजे, अगर मेरे चार पुत्रों में से एक पुत्र भी अगर तुम्हारे जैसा होता तो आज सारे संसार पर मुगल सल्तनत छा चुकी होती, सारे संसार पर मुगल सल्तनत का शासन होता। लेकिन मुझे अफसोस है कि मेरे तुम्हारे जैसा पुत्र नहीं है। लेकिन उस क्रूर aurangjab का दिल यही नहीं भरा, उसने मुस्लिम धर्म ना स्वीकार करने और aurangjab की शर्तों को न मानने के कारण संभाजी राजे के शरीर के छोटे-छोटे टुकड़े करवा दिए और उन्हें तुलापुर नदी के पास में फिंकवा दिया गया। जब तुलापुर नदी के पास में लोगों ने वहाँ पे शव देखा तो उनके संभाजी राजे के शव की सिलाई कर कर के उसके बाद में आप सोचिए, एक योद्धा के जिसके शरीर के इतने टुकड़े गए कर दिए गए, उसके शरीर के हिस्सों को सिलाई करके जोड़ा गया और उसके बाद में उनके शरीर को दाह संस्कार किया गया और अंतिम क्रियाएं क्रियाक्रम उनका किया गया। तो ऐसे थे संभाजी राजे और उनके मित्र कवि कलश का भी यही हाल कर दिया गया था। तो ये देखिए एक ऐसे योद्धा जिन्होंने aurangjab को ये मजबूर कर दिया कि जब तक ये योद्धा पकड़े नहीं जाएंगे तब तक aurangjab अपने सर पर कीमोस नहीं रखेगा। तो दूसरा एक ऐसे भी थे जो पूरी तरह कट गए, टुकड़ों टुकड़ों में बंट गए और आखिर मरती हुई तब उनकी सिलाई तक करके उनका दाह संस्कार किया गया। इतना हो गया, लेकिन इन योद्धा ने अपना धर्म नहीं छोड़ा। ऐसे थे संभाजी राजे। जय माता जी की साहब।